प्रजानास कर देती है किसानों का पहले आधा करजा माफ कर दिया जाएगा फिर पूरा माफ कर दिया जाएगा आगे ऐसा खराब समय आ रहा है कि उसके सामने महा भारत भी फेल हो जाएगा मुसल्मान मुसल्मान आपस में लड़कर खतम हो जाएगे उस समय उनकी संख्या संसाल में सबसे कम जातियों से भी कम हो जाएगी रूस और चीन से भी उद्ध होगा मंगोलिया मलेसिया सिंगापूर बैंकार अरब देसों में भी लड़ाई छड़ेगी भारत और पाकिस्तान से भी उद्ध होगा अपने देस में भी काफी लोग मरेंगे क्योंकि अपने बुरे खान पान रहन सायन को न छोड़ने की वज़े से प्रकितने ऐसा इंतजाम कर दिया है पूरवी और पश्मी पाकिस्तान समाप्त हो जाएगा बाद में नेपाल लंका वर्मा और तिबबत स्विच्छा से भारत में मिल जाएगा सारे विश्व के लोग भविश्व में हिंदू बनेंगे भारत का वर्तमान बिधान बदल लिया जाएगा नया बिधान बनेगा और उसके बाद दुनिया के हर देशों का उसी बिधान से कारे होगा भारत के उपर सारी दुनिया मिलकर भी गोला बरसाना सुरू करे तो भी भारत अब गुलामी की जंजीर में नहीं ठसेगा हाँ कुछ लोगों का जो बुरे लोग हैं उनका सफाया हो जाएगा दिल्ली राजधानी नहीं रहेगी बदल कर पचास मिल के उपर सव मिल के अंदर पर राजधानी बनेगी क्योंकि दिल्ली इतना असुद्ध और पवित्र जगय हो गई है जहां की नारिया भी सराप्तिती हैं बड़े बड़े लोग तो पीना सांच समझते ही हैं अमेरिका और चीन में जगडा होगा रूस और चीन में भी मन मुटा होगा चीन अमेरिका पर बम गिराएगा अमेरिका के बहुत से सर बरबाद हो जाएंगे अमेरिका चीन पर हमला करेगा और उसे नश्ट ब्रश्ट कर देगा चीन की जनसंख्या बहुत कम बच पाएगी जो कुछ बचेंगे उनकी रच्छा भारत करेगा अति व्रिष्टी अना व्रिष्टी भूकंप तुफान अन्न की कमी दवाईयों की कमी इतनी हो जाएगी कि लोग ध्राय ध्राय कर काल काउलित होते नजर आएंगे एक रुपए वाली दवा का दाम सौ सौ रुपए से भी अधि इसकी अभी कोई कलपना नहीं की जा सकती बड़ी बड़ी इमारते गेद की तरह से तीन तीन चार चार सौ फित उपर आसमान में उचल जाएंगी भारत को इज्राइल से दोस्ति कर लेनी चाहिए नहीं तो आगे हो ही जाएगी भविस में बंबई में बहुत बड़ा पानी के बिना देश और बिदोसों में करोडों लोग बे मौत मरेंगे उस समय एक मिनट में भगवान यादा जाएगा भारत में महानात्मा का जन्म हो चुका है जिसके उम्र 30 साल के उपर है आगे एक जालिम आएगा जो राजनीती के भरष्ट लोगों को अकेले ही समाप्त कर देगा एक समय ऐसा आएगा जब सहर के सेट सावकार लोटों का भरा बोरा लेकर कारों से गाओं में जाएंगे और किसानों से कहेंगे कि एक बोरा रुपिया लेकर मुझे एक बोरा अना भाज भी नहीं देंगे देश का सासं सत्यवादी चरित्रवान लोगों के हाथों में चला जाएगा तीसरे विश्युद्ध की सुरुआत चीन द्वारा होगी वसीधा अमेरिका के नगरों पर अडुबम छोड़ देगा अमेरिका रूस मिलकर चीन को नेस्तना बूद कर द फूटने ही नहीं पाएंगे जो थोड़े से फूटेंगे उससे मांसाहारियों सराबियों कबाबियों का सब्सक्रा हो जाएगा आज हिंदुस्तान में इतने सादू महात्मा हो गए हैं कि अगर वे एक एक गाउं को पकड़ लेते तो समाज में खराबी ना आने पाती समय बड़ा ही भैंकर है चारों तरफ को राम मचने वाला है लोग भागेंगे तडफेंगे चिल लाएंगे हाहा कार करेंगे फरियाद करेंगे और उनकी सुनने वाला कोई नहीं होगा उनकी रच्छा पितिवी पर कोई करेगा तो वह है जै गुर्देयों यह परमात्मा का ना तब एक नया इतिहार लिखा जाएगा समय बहुत खराबा रहा है अमेर्का भी रोएगा चीन भी रोएगा इंगलेंड भी रोएगा भारत और अरब देश सब रोएंगे वह चंडी मसाल लेकर घूम रही है विश्व के सारे देशों में जाएगी कोई मुल्क छोड़ेगी नहीं चंडी एक देवता है वह सबसे पहले धन गायब कर देगी फिर अन्न की कमी कर देगी और सब को आपस में लड़वा देगी वक्त नजदीक आ रहा है जब इधर के लोग उधर और उधर के लोग इधर भागेंगे चारों तजब भगदर मचेगी 20 नमबर सन 2000 मतुरा देखिए भाईयों यह भविस्वारी परमसंत बाबा जैगुर्देजी माराज की है जो बाबा जी ने कहा वह सबसत्य होगा आप समय का इंतजार करिए बाबा जी की ऐसी भविस्वारी